कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर व्यक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सम हो रहे हैं स्वच्छता भ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैं स्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये विनम प्रयास था वहां पर मैंने पुष्ट बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थी चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंधर प्रदेश में लेपाक्षी हो श्री रंगम मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में श्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष कोड़ी मेरा सवभाग है इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हो मैं माता जान की लक्ष्पन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिन के आशिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आस पास उपस्तित है मैं इन से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतक्यता पूर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से च्छमा याचना भी करता हूँ हमारे पूर्शार्थ, हमारे त्याग, तपस्यामें मैं आज प्रभूस्री राम से च्छमा याचना भी करता हूँ